हेलो एवरीवन, Campus Dekho के इस सीरीज़ में हम रिव्यू कर रहे हैं झारखंड की यूनिवर्सिटीज़ का। इस सीरीज़ में जो अगली यूनिवर्सिटी है उसका नाम है YBN University. YBN University की ये वेबसाइट है और Campus Dekho के जितने भी वीडियो रिव्यूज़ हैं उसमें हमारा पर्पस ये है कि आप किसी यूनिवर्सिटी के बारे में जानकारी कैसे जुटाएं। मैंने कई बार बताया है कि हर व्यक्ति का अलग-अलग परसेप्शन हो सकता है यूनिवर्सिटीज़ को देखने में या उसके नॉलेज के बेसिस पर वो एक्सप्लोर कर सकता है। जैसे किसी को कितने रूल रेगुलेशंस पता है उस बेसिस पर वो यूनिवर्सिटीज़ के बारे में अपने एजम्पशंस बना सकता है या बता सकता है। आज इस वीडियो में हम लोग देखेंगे कि YBN University कैसा है और इससे रिलेटेड जो मिथ्स हैं उसमें कितनी सच्चाई है या नहीं। ये YBN University की ऑफिशियल वेबसाइट है। अगर आप कभी कभार गूगल पर सर्च करोगे YBN University तो जो पहली वेबसाइट निकल के आती है वो है ybnuniversity.in। ये एक गलत वेबसाइट है, इसको इन्होंने अपने वेबसाइट पे हाईलाइट, जो ऑफिशियल वेबसाइट है ybnu.ac.in, यहाँ ऊपर देखें तो यहाँ इन्होंने हाईलाइट भी किया है, our official website is ybnu.ac.in, beware of fake websites. अब जब मैंने इसके बारे में यूनिवर्सिटी अथॉरिटी से पूछा कि ऐसा क्यों है, तो उन्होंने बताया कि ये पहले डोमेन हुआ करता था, जब यूनिवर्सिटी बनी तब यह डोमेन हुआ करता था, मगर जिस जो इसे हैंडल करता था वो अब नहीं है। तो इसके जो डोमेन के लॉगिन है वगैरह वो किसी के पास है नहीं, वो भूल चुके हैं। तो जिस कारण से ये वेबसाइट को ऑब्सोलीट करना पड़ा। और इनफैक्ट अगर आप इस वेबसाइट को खोलते हो तो यह पेज दिखता है, और यहाँ अगर आप किसी भी एडमिशन या फीस स्ट्रक्चर में जाते हैं तो you can see कि यहाँ आपको बीस इक्कीस सेशन का ही आउटडेटेड डिटेल्स मिलता है। तो ये इस बात को बताता है कि ये वेबसाइट अपडेटेड नहीं है, किसी गलती के कारण, मिस्टेक से। चूँकि यूनिवर्सिटी नई रही होगी और नए में किसी को डिजिटली इतना अवेयर रहे नहीं होंगे जो भी इसको मैनेज कर रहे होंगे, तो जिसने भी इसको देखा होगा वो अनफॉर्चुनेटली शायद भूल गया या उसके पास पासवर्ड लॉस हो गया और वो रिकवर नहीं कर पाया। और डोमेन नेम में रिस्ट्रिक्शंस इतने होते हैं, रियली मैं एक कंप्यूटर साइंस ग्रेजुएट हूँ और मैं ये बता सकता हूँ कि डोमेन नेम के रिट्रीवल में बहुत ही प्रॉब्लम आती है। ये कभी भी किसी को भी हैंड ओवर नहीं किया जा सकता है। अगर आप अपना पासवर्ड भूल गए हैं तो ये नियरली इम्पॉसिबल है। और वैसे भी यूनिवर्सिटी को डॉट इन डोमेन पर चलाना अच्छी बात नहीं है। ये धीरे धीरे जब यूनिवर्सिटी स्टैब्लिश होती है तो इनिशियली वो वेबसाइट डॉट इन या डॉट कॉम पर रखती है, बाद में एन आई सी को अप्लाई करके dot A C dot in लेना पड़ता है।
इसके अपने अलग प्रोसीजर्स होते हैं। तो ये फर्स्ट क्लैरिफिकेशन अगर आप कभी भी गूगल में सर्च करते हो तो ये आपको मिलता है। इशूज़ है ये, और इसके कारण यूनिवर्सिटी के रेपुटेशन पर काफ़ी असर पड़ता है। बहुत लोगों को कन्फ्यूजन होता है कि यूनिवर्सिटी गलत है। अगर आप इसके विकीपीडिया पेज में जाओगे, यहाँ क्लिक करने से, तो ये इसका विकीपीडिया पेज खुलेगा। और अगर हम इसको स्क्रॉल डाउन करते हैं तो आप नीचे चेक कर सकते हो, ये Y B N U dot A C dot in, और इसे जब हम खोलते हैं तो आपको एक्चुअल वेबसाइट मिलती है। और ये वेबसाइट में सारे इन्फॉर्मेशन अपडेटेड है और यही यूनिवर्सिटी क्लेम करती है इसकी ओरिजिनल वेबसाइट। और एक बात यह है कि dot A C dot in open domain है नहीं कि किसी को भी मिल नहीं सकता है जब तक कोई ऑथराइज बॉडी नहीं है, एकेडमिक बॉडी नहीं है। ए सी डॉट इन का मतलब होता है एकेडमिक इन इंडिया। ये गवर्नमेंट ऑफ इंडिया में एन आई सी से लिया जाता है, तो अपने लेटर हेड पे जब तक कोई एजुकेशनल इंस्टीट्यूट लिख कर नहीं देगा और उसके प्रूफ नहीं होंगे तब तक ये dot A C dot in domain मिलता भी नहीं है। तो ये dot A C dot in अपने आप में इस बात के लिए सफिशियंट है कि ये जो वेबसाइट है ये ऑथेंटिक वेबसाइट है और किसी पर्टिकुलर एजुकेशनल बॉडी की वेबसाइट है। Otherwise dot A C dot in किसी को नहीं मिलेगा। तो ये क्लैरिफिकेशन मेरे हिसाब से हो जा रहा है यहाँ। आगे हम कोर्सेज को एक्सप्लोर करेंगे, मगर पहले यूनिवर्सिटी रेपुटेशन से रिलेटेड जो कन्फ्यूजन्स हैं उसे हम सॉर्ट आउट कर ले। आ, अगला रेपुटेशन यह है कि ये यूजीसी से अप्रूव्ड है या नहीं, तो इसके लिए हम यूजीसी की वेबसाइट पर ही जा सकते हैं। और यहाँ हायर एजुकेशन इंस्टीट्यूट्स में अगर हम क्लिक करें तो हमें ये होल्ड अ सेकेंड, ये कुछ मालफंक्शन कर रहा है। हम्म, मैंने रिफ्रेश कर दिया है। अब अगर हम यहाँ क्लिक करते हैं तो यहाँ स्टेट प्राइवेट यूनिवर्सिटीज़ है। स्टेट प्राइवेट यूनिवर्सिटीज़ के अंदर ये अलग-अलग यूनिवर्सिटीज़ के नाम है जो हमें दिखाया जा रहा है पूरे इंडिया में। मैं इसमें झारखंड सेलेक्ट कर लेता हूँ, झारखंड। और अगर सबसे नीचे आप जाते हैं तो ये अल्फ़ाबेटिकली सॉर्टेड है, इसलिए ऐसा नहीं कि ये लो रैंक की यूनिवर्सिटी है। यहाँ विजिट वेबसाइट या अदर डिटेल्स दिया गया है, तो अदर डिटेल्स पर क्लिक करते हैं। ये डिटेल्स हमें दिखा रहा है यूनिवर्सिटी का, YBN university कब बना और बाकी सारी डिटेल्स। और अगर विजिट वेबसाइट में क्लिक करते हैं तो ये हमें YBN University की Y B N U dot A C dot in वाली वेबसाइट पर लेके आता है, जो मैंने पहले आपको कहा था, राइट। तो मतलब यूजीसी के यूनिवर्सिटी की लिस्टिंग में ये है, यूनिवर्सिटी यूजीसी के स्टेट प्राइवेट यूनिवर्सिटी के लिस्ट में है, और ये यूनिवर्सिटी भी अपने आप को स्टेट प्राइवेट यूनिवर्सिटीज़ ही बोलती है, जो कि गवर्नमेंट ऑफ झारखंड ने इसको 17 जुलाई 2017 को परमिशन दिया था, राइट।
सो ये क्लैरिफाई हो गया कि यूजीसी की तरफ से इसमें कोई इशू है नहीं। अब है कि बहुत सारे कोर्सेस हैं जो यूजीसी रिकॉग्नाइज्ड भी हैं या नहीं है, या फिर कोई रिकॉग्नाइज कोर्स चलाता है नहीं चलाता है, ये सारे कन्फ्यूजन्स होते हैं। तो देखिए, जिस भी पढ़ाई के या जिस भी कोर्सेज के काउंसिल्स होते हैं उसमें बस काउंसिल से अप्रूवल लेना पड़ता है। जैसे अगर आप नीचे जाएं वेबसाइट में तो देखेंगे हम कि बार काउंसिल होगा, एनसीटीई होगा, इसका अप्रूवल रिक्वायर्ड होता है आपको जो भी बीएड रिलेटेड कोर्सेज चलाने में। तो इसका डिटेल आप यहाँ देख सकते हो कि ये इनके पास है। और ये तो यूनिवर्सिटी फार्मेसी काउंसिल का है इनके पास। फार्मेसी में आप देखो बी फार्मा डी फार्मा के उन्होंने अप्रूव करके रखा हुआ है, अपलोड करके, तो this is true, कोई इशू नहीं है। और इसके बाद ये तो यूनिवर्सिटी के अलग से हो गए, ओके हाँ सॉरी, और ये यूजीसी का है और this I should click bar council, यानी लॉ के कोर्सेज इसमें चल सकते हैं। तो मोर और लेस अगर हमने यहाँ देखा कि ये सारे कोर्सेज के रिलेटेड इनके पास डिटेल्स हैं, जैसे इंडियन नर्सिंग काउंसिल का भी इनके पास पेपर्स हैं, आप इनको चेक कर सकते हो। तो नर्सिंग, बीएड, फार्मेसी, लॉ, ये सारे कोर्सेज के लिए कोई इशू नहीं है। और भी बाकी जितने भी कोर्सेस हैं, राइट, जैसे अभी इंजीनियरिंग के कोर्सेस होंगे, बीए, बीएससी के कोर्सेस होंगे, तो उन कोर्सेज के लिए कोई काउंसिल की रिक्वायरमेंट नहीं है। वो कोर्सेस यूजीसी अगर अप्रूव्ड यूनिवर्सिटीज़ हैं तो वो खुद ब खुद चला सकती हैं। बहुत टाइम पे लोग पूछते हैं कि एआईसीटी अप्रूवल है कि नहीं, तो इसको आप सर्च कर सकते हो, डज यूजीसी या यूनिवर्सिटीज सिटी नीड AICTE। आप AICTE के डॉक्यूमेंट में भी इसे चेक कर सकते हो, इन डिटेल आपको मिल जाएगा। Do not required AICTE approval, right. और ये आपके AICTE की जो हैंडबुक है 2022-23, उसमें भी आपको मिल जाएगा। मैं उसका जो भी लिंक है वो डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप उसको चेक कर लेना। तो ये इससे ज़रूरत नहीं पड़ती है। अगर कोई भी यूनिवर्सिटी यूजीसी अपने आप में अगर वो यूनिवर्सिटी है तो उसे AICTE की ज़रूरत नहीं है। अगर वो कॉलेज है, किसी यूनिवर्सिटी के अंदर है, एफिलिएटेड कॉलेज होते हैं, तो उन्हें ज़रूरत पड़ती है AICTE approval की, राइट। तो ये भी कंफ्यूजन हमारा दूर हो गया कि गवर्नमेंट बॉडी से प्रॉपरली यूनिवर्सिटी अप्रूव्ड है या नहीं, राइट। अब देखते हैं तीसरा कंफ्यूजन कि यूनिवर्सिटीज़ में बच्चे हैं कि नहीं, पढ़ाई होती है कि नहीं, कुछ चीज़ों को कैसे हम समझ सकते हैं। अ, तो मैंने मैं कुछ देख रहा था इनके एक्टिविटीज़ से रिलेटेड वीडियोस, तो मुझे कुछ वीडियोस मिले, जैसे यहाँ नेशनल कॉन्फ्रेंस का ये वीडियो है। नेशनल कॉन्फ्रेंस कोई ऐसे ही जब बच्चे आ रहे होंगे तभी चल रहा होगा, उसके बिना तो नहीं होगा। ये कुछ बच्चों के ट्राइबल कॉलेज ऑफ नर्सिंग जो YBN University के अंदर है उसके बच्चों का परफॉर्मेंस है। इस वीडियोस को अगर आप प्रूफ समझ सकते हो YBN University में ये भी एक वीडियो मुझे मिला जो बच्चे बहुत एंजॉय कर रहे हैं। I don't know कब का है ये, वुमेंस डे का लग रहा है, right, international women's day. So hopefully यहाँ क्राउड is not bad, बच्चे हैं। तो अभी अगर आगे अपन देखें तो this is same the activities going around, मतलब स्टूडेंट के लिए ठीक ठाक माहौल है। ये एक अलग वीडियो है, दिख रहा है फ्रेशर्स एंड फेयरवेल पार्टी। तो ऑब्वियसली बच्चे आ रहे होंगे इसलिए फ्रेशर एंड फेयरवेल पार्टीज हो रही होंगी। ये फ्रेशर्स पार्टी का है। और ये यूनिवर्सिटीज़ का किसी ने वीडियो बनाया हुआ है, if you can watch it. अगर आप इसको स्पीड वॉच करो तो आपको यूनिवर्सिटीज़ के बिल्डिंग्स एटसेट्रा ये डिटेल्स देखने को मिलते हैं। एक पैनोरमिक व्यू <clears throat> मैंने यहाँ रखा हुआ है, I can show you. ये एक यूनिवर्सिटी का है कि जो स्टार्टिंग की तीन बिल्डिंग्स हैं इसके फोटो है ये। और अगर आप और भी इसमें बिल्डिंग्स हैं उसे इसके कैंपस के पीछे हैं जो और भी जगह आप देख सकते हो, राइट। तो infrastructure wise university is good. और कुछ एक केसेस हैं यूनिवर्सिटीज़ के, जैसे कि एक बार का अभी हाल फिलहाल में एक डी फार्मा, जब मैं 2023 में जुलाई में इस वीडियो को रिकॉर्ड कर रहा हूँ, तब एक वीडियो मैंने देखा जब बताया गया कि छात्रों पर ये क्या कर दिया पुलिस ने, लाठी और गोलियाँ चलानी पड़ी, ठीक है। तो इसके बारे में जब मैंने क्लैरिफिकेशन मांगा तो मुझे बताया गया कि एक्चुअली जो एग्ज़ाम्स चल रहे थे पूरे झारखंड में जितने भी फार्मा के कॉलेजेस हैं उन सारे, चाहे वो गवर्नमेंट के हो चाहे कोई भी हो, सबका एग्ज़ाम YBN University में एक जगह इकट्ठे चल रहा था, ठीक है। और इस एग्ज़ाम में कुछ माल प्रैक्टिस पकड़े गए, जैसे ये एक न्यूज़ है कि अब you can verify the date, जून पाँच दो हज़ार तेईस, आप ऊपर देख सकते हो यहाँ जून पाँच दो हज़ार तेईस। इसमें झारखंड एक student appearing for pharma exam in Ranchi YBN University has caught stealing. और इसमें अगर आप नीचे जाकर डिटेल देखोगे तो बताया गया है कि सौरभ कुमार ये एक डॉक्टर थे, सॉरी हाँ एक डॉक्टर थे और ये एमबीबीएस डॉक्टर है, Saurabh is MBBS and son of an MBBS doctor. ये इसके पिताजी भी डॉक्टर थे और ये यहाँ ना मुन्ना भाई जैसे आ गए थे फार्मा के किसी अपने दोस्त का एग्ज़ाम देने के लिए, और जब इन्हें पकड़ा गया, यह यही है वो सौरभ, तो बहुत ही हंगामा हुआ, बहुत ही हाई प्रोफाइल पैरवी हुई। आप इसको चेक कर सकते हो। अ, इससे पहले भी एक MBBS girl got engaged three days ago, ये सारी चीज़ें देखी गई थी। तो इन सबको जब यूनिवर्सिटी ने एग्जामिनेशन को थोड़ा स्क्रू किया, टाइट किया, तो स्टूडेंट ब्लास्ट हो गए, ऐसा एक्सप्लेनेशन है यूनिवर्सिटी का। और ये वही नौबत आई जब बच्चे जब एग्ज़ाम दे के निकल रहे थे तो उन्होंने इल्ज़ाम लगाया कि यूनिवर्सिटी के बच्चे, जो YBN University के अपने बच्चे हैं, वो अलग से क्लासरूम में दे रहे थे एग्ज़ाम। बट इसमें यूनिवर्सिटी का क्लैरिफिकेशन ये था कि इसमें जो भी एग्ज़ाम है वो गवर्नमेंट के इन्विजिलेशन में होता है, इसमें प्रशासन के लोग होते हैं, एडमिनिस्ट्रेशन और पुलिस इन्वॉल्व रहती है, उनकी देखरेख में एग्ज़ाम होता है और सारे क्लासरूम में सीसीटीवी कैमरे लगे हुए हैं जो उनकी निगरानी में होते हैं। तो इसमें माल प्रैक्टिस की कोई पॉसिबिलिटी ही नहीं है। और अगर उन्हें ऐसा करना भी होता कि अपने बच्चों का अलग एग्ज़ाम दिलाना होता तो वो ऐसी बिल्डिंग में रखते ही नहीं जिस बिल्डिंग में और भी बच्चे एग्ज़ाम दे रहे हैं, क्योंकि यूनिवर्सिटीज़ के पास बिल्डिंग की, इस यूनिवर्सिटी के पास बिल्डिंग की कमी नहीं है, बहुत स्पेस है इनके पास। तो ये एक्सप्लेनेशन यूनिवर्सिटी का था और उनका कहना था कि बच्चों ने बहुत तोड़फोड़ की और यूनिवर्सिटी को किसी का शीशा फोड़ दिया, गाड़ियाँ तोड़ दी। तो इसके रिएक्शन में जब पुलिस से भीड़ कंट्रोल नहीं हो रही थी तो हवाई फायरिंग की गई और लाठियां चलानी पड़ी। तो ये तो नॉर्मल केस है, ये कहीं भी हो सकता है जब स्टूडेंट अनियंत्रित हो जाते हैं तो ये एक नॉर्मल केस है। इसे यूनिवर्सिटी से जोड़ के यूनिवर्सिटी के रेपुटेशन के बारे में अंदाज़ा नहीं लगाना चाहिए। अगर आप देखो, आप यूनिवर्सिटी को पढ़ने के लिए देख रहे हो और वहाँ उस यूनिवर्सिटी में बाहर का एग्ज़ाम हुआ, कोई बाहर की एजेंसी एग्ज़ाम ले रही थी या मतलब जैसे गवर्नमेंट एग्ज़ाम ले रही थी, तो वो क्या कर रहे हैं इनसे हमें नहीं फ़र्क पड़ता है। ये एक्सेप्शनल है, कभी-कभी साल में दस दिन पंद्रह दिन के लिए एग्जाम्स ऐसे होते हैं और उसमें एक सिचुएशन वर्स्ट हो गया तो वो that is not related to the academic part of university, right. तो ये यूनिवर्सिटी के एकेडमिक रेपुटेशन से कहीं मेल नहीं खाता है, ठीक है। तो this was the bit clarification. और एक दो वीडियोस हमने देखे जिसमें बताया गया कि यूनिवर्सिटी फेक डिग्री देता है, लेकिन अगर एक कल्याण विभाग का प्रॉब्लम था जिसके क्लैरिफिकेशन जब हमने यूनिवर्सिटी से पूछा तो उसने बताया कि जिस समय ये डिग्री का इशू हुआ, एक्चुअली झारखंड सरकार ने एक डिग्री कराने के लिए यूनिवर्सिटी को बोला और बच्चे जब उसमें एनरोल हुए तो उनको टाइम पर डिग्री मिल जानी चाहिए थी, लेकिन जो अप्रूवल्स होते हैं वो गवर्नमेंट से मिल नहीं पाया और सरकार भी बदल गई उस समय, तो जिसके कारण जो नई सरकार आई उसने इस प्रोसेस में कहीं ना कहीं डिले किया और जिस कारण से यूनिवर्सिटी को सफ़र करना पड़ा। यूनिवर्सिटी का एक्सप्लेनेशन था कि कहीं भी हम, हमारा काम बच्चों को पढ़ाना है और बच्चों को समय पर डिग्रीज देना ताकि वो आगे जॉब कर सके, इससे हमारा ही रेपुटेशन बिल्ड होता है, तो हम जानबूझकर अपनी रेपुटेशन एक कोर्स के लिए क्यों ख़राब करेंगे। वो बात स्वाभाविक भी है कि कोई भी यूनिवर्सिटी दस बीस पच्चीस बच्चों के साथ अगर दस बीस पच्चीस तीस बच्चे या साठ बच्चों की फीस अगर कितनी भी होगी तो दस लाख बीस लाख रुपए की होगी, तो इतने छोटे अमाउंट के लिए वो कभी भी कोई गलत किसी बच्चे के साथ कोई यूनिवर्सिटी जनरली नहीं करेगी। बट फिर भी अगर आप इसको फैक्ट चेक कर सकते हैं, यूनिवर्सिटीज़ को डिजी लॉकर्स में भी इंस्ट्रक्शन दिया गया है, नैड पोर्टल्स में गवर्नमेंट ने बोला हुआ है सारी यूनिवर्सिटीज़ को सर्टिफिकेट्स को अपलोड करने के लिए। तो अब पहले से चीज़ें बेहतर हो गई हैं। मतलब यही है कि अगर कोई भी यूनिवर्सिटी यूजीसी में लिस्टेड है तो वो आपके किसी भी चीज़ से भाग नहीं सकती है, ठीक है। अगर यूनिवर्सिटी ग्रांट कमीशन यूजीसी को कभी भी पता चलेगा कि कोई भी यूनिवर्सिटी गलत कर रही है तो वो उसका तुरंत ही एफिलिएशन या अप्रूवल जो भी है वो कैंसिल कर देंगे। So you should not worry about these things. I think कि YBN यूनिवर्सिटीज को लेकर कुछ नेगेटिव पॉइंट्स, र्यूमर्स बहुत सारे मुझे मुझे लगा, तो मैंने सोचा कि ये क्लैरिफाई करना स्टूडेंट्स के लिए ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। बाकी infrastructure wise university is I think very good, बहुत अच्छे इंफ्रास्ट्रक्चर है। सोशल मीडिया इसका अगर अपन देखें तो इसके फेसबुक और Twitter both are almost updated, सारी इंफॉर्मेशन यहाँ पे अपडेट ही मुझे मिली। ये अभी इसरो के लॉन्च का डिटेल डाला हुआ है, अपने अदर कोर्सेज के रिलेटेड एडमिशन्स से रिलेटेड डिटेल्स इन्होंने डाला हुआ है 2023 2024 का, राइट। और ये सारी डिटेल्स यहाँ पे जा रहा है, तो this is good updated information. और ट्विटर भी इन्होंने अपना मेंटेन करके रखा हुआ है। It means कि यूनिवर्सिटी अपने आप को अपडेट रखने में बिलीव कर रही है। So this is also good, ये अच्छी बात होती है। और अगर हम देखें कि और कौन-कौन से कोर्सेज चलते हैं तो ये मैंने एक लिस्ट यूनिवर्सिटी से मंगवाई जो लेटेस्ट है 2023-2024 का। ये आपको मैंने स्पेशली मेल करके मंगवाया, तो ये आपको दिख जाएगा, राइट, कि B Ed, D El Ed, M A, diploma, right, B Tech, M Tech courses और सबके रिलेवेंट फीस आपको दिख जाएंगे। जैसे बी टेक की फीस थर्टी थाउजेंड पर सेमेस्टर है, पाँच हज़ार इसके एग्जामिनेशन एडमिशन फ़ी है और ढाई हज़ार इसका एग्जाम फ़ी है। सो this is, और इतने सारे सब्जेक्ट्स में इसका चलता है, electronics and communication, electrical, civil, information technology, computer science and electrical. So these are the सब्जेक्ट्स ये आप यूनिवर्सिटी की website ybnu.ac.in में जाकर भी चेक कर सकते हैं कि एकेडमिक्स में school of nursing, pharmacy, education, legal studies, paramedical sciences, homeopathy, arts and humanities, school of sciences, commerce management, computer IT, agriculture, engineering technology and university polytechnic. तो इतने सारे कोर्सेज हैं और मैंने इसके जितने भी अप्रूवल्स हैं उसको चेक किया तो जितने कोर्स इन्होंने यहाँ लिस्ट करके रखा हुआ है इन सब के अप्रूवल्स एज प्रॉपरली इनके पास अवेलेबल हैं। तो ये अभी यूनिवर्सिटीज़ के लिए कोई प्रॉब्लम नहीं है। So thank you for watching this video और I feel कि मैंने आपके जितने देर आपने इस वीडियो को देखा मैंने उसको जस्टिफाई किया। मैंने यूनिवर्सिटी से रिलेटेड जो भी क्लैरिफिकेशंस थी उसको बताया। सी वीडियोस ये एडुकेटिंग वीडियोस है, इसका पर्पस व्यूज़ बनाना नहीं है। मैं किसी भी यूनिवर्सिटी के खिलाफ या कोई भी जो फैक्ट्स हैं उसको रखना is good, क्योंकि बच्चे बहुत सारे रीजन से अच्छी यूनिवर्सिटीज़ भी होती हैं। कोई कोर्स हर यूनिवर्सिटी में सारे कोर्स अच्छे नहीं हो सकते हैं, किसी हर यूनिवर्सिटी की किसी किसी कोर्स की स्पेशलिटी होती है। तो YBN में भी कोई कोर्स बहुत अच्छा है, कोई कोर्स इसके कमज़ोर हो सकते हैं, बट इससे किसी भी यूनिवर्सिटी की कंप्लीट अंडरस्टैंडिंग पे कोई ऑब्जेक्शन नहीं किया जा सकता है। अभी छः साल इस यूनिवर्सिटी के होने को है। बहुत लोगों का सवाल होगा कि ये नैक एक्रेडिटेड है कि नहीं, एनबीए है या नहीं। तो नैक के लिए कोई भी यूनिवर्सिटी जब छः साल पुरानी हो जाती है तब अप्लाई करने के लिए एलिजिबल होती है। तो अब यूनिवर्सिटी इसके लिए एलिजिबल है। सत्रह जुलाई यानी जिस दिन मैं ये वीडियो बना रहा हूँ उस दिन इसका छः साल पूरा हो रहा होगा। Yes I am right, this is seventeenth July. और अब ये नैक के लिए अप्लाई करेगी तो हमें आगे एक से दो सालों में दिखेगा कि इसको नैक पे क्या ग्रेड मिला और तब और भी जानकारी हमें मिल सकती है। इसी तरह सब्सिक्वेंटली हम लोग इसको फॉलो करेंगे कि यहाँ एनबीए ग्रेडेशन का क्या है। एनबीए कि कोई कोर्स चलाने को लेकर नहीं, NBA is just for quality, कि जो भी कोर्सेज टेक्निकल कोर्सेज चल रहे हैं उनकी क्वालिटी क्या है। तो ये सारी चीज़ें अभी आने वाले टाइम में आएंगी। नैक एक्रेडिटेशन का भी मतलब ओवरऑल क्वालिटी का होता है कि यूनिवर्सिटी के इंफ्रास्ट्रक्चर और related qualities, research, education, teachers etcetera ये कैसा चल रहा है। तो ओवरऑल एक्रेडिटेशन नैक देती है। नैक की जितनी अच्छी ग्रेडिंग होती है उस बेसिस पर यूनिवर्सिटी के को अच्छी क्वालिटी का माना जाता है। इसी के साथ ये वीडियो अभी आ, मैं एंड अप कर रहा हूँ। अगर आपके पास कोई भी क्वेरी हो YBN University को लेकर तो आप हमें कमेंट करें और वेरी नियर फ्यूचर हम अपना एक नंबर या एक ईमेल आईडी आपको देंगे। अगर आपको कोई भी ऐसी क्वेरी है जो हम यहाँ आंसर नहीं कर पा रहे हैं तो you can just mail out us, हम उसको चेकआउट करेंगे और हम आपको डिटेल्स बताने की कोशिश करेंगे। So thank you for watching this video. Just write me in the comment what do you think. Thank you.